तो फाइनली दोस्तों हमारे पास आ चुका है सोनी की तरफ से आने वाला ये wireless W I C hundred earphone. दोस्तों इन earphones की खास बात ये होने वाली है कि आपको काफ़ी बजट में रहकर मिल जाते हैं और जो इनकी साउंड quality है और सोनी ऐसा कहता है कि वो अपने आप में काफ़ी ज़बरदस्त होने वाली है। इस वीडियो के अंदर हम रिव्यू करेंगे इस प्रोडक्ट को और देखेंगे कि भाई क्या खास रहता है, क्या-क्या मिल जाता है आपको बॉक्स के अंदर और इसकी ओवरऑल साउंड quality कैसी रहती है और क्या आपको ये लेना चाहिए या नहीं। तो चलिए दोस्तों फटाफट ओपन करते हैं इस बॉक्स को, देखते हैं कि क्या-क्या आपको बॉक्स में मिल जाता है। सबसे पहले अगर आप बॉक्स की पैकिंग को देखेंगे तो इसमें आपको सामने की तरफ सोनी डब्ल्यू आई सी हंड्रेड की बैजिंग देखने को मिल जाती है और साथ ही प्रोडक्ट का एक ओवरव्यू दे रखा होता है जिसका प्ले टाइम रहने वाला है लगभग 25 आवर्स का देखने को मिल जाता है और साथ ही I P x four की रेटिंग भी देखने को मिलेगी। इक्वलाइजर कस्टमाइजेशन भी आपको इस earphones में देखने को मिल जाएगा। बाकी आपको बैक पर कुछ बहुत सी टेक स्पेसिफिकेशन वगैरह दे रखी होती है और इसके साथ आपको एक इसका सपोर्टिव ऐप भी देखने को मिल जाता है जिसे कि आप प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। फटाफट बॉक्स को ओपन करेंगे और देखते हैं कि भाई अंदर आपको क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले तो भाई आपको अंदर ये कुछ ईयर कुशन्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं जो कि ओवरऑल देखने में काफी प्यारे लगते हैं और इनकी quality भी अपने आप में काफी मजेदार होने वाली है। इन्हें आप अपने कंफर्ट के और जरूरत के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो आपके लिए बेहतर रहेंगे। इसके बाद बॉक्स में अगर निकाल के देखा जाए तो आपको कुछ ये बेसिक सा पेपर वर्क वगैरह देखने को मिल जाएगा। पेपर वर्क आप एक बार ओवरव्यू कर सकते हैं, हालांकि कोई खास इंफॉर्मेशन इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगी। नेक्स्ट आपको ये टाइप सी केबल देखने को मिल जाती है जो कि ओवरऑल देखने में काफी अच्छी लगेगी। हालांकि अगर आपके पास एक ऐसी टाइप सी भी केबल है जिससे कि आप अपना फोन चार्ज करते हैं तो आप उसका ही इस्तेमाल कर सकते हैं इसे चार्ज करने के लिए। नेक्स्ट आपको बॉक्स के अंदर मिल जाते हैं ये प्यारे से earphones जो कि देखने में वाकई अपने आप में बहुत ही प्यारे से और कॉम्पैक्ट से और लाइट वेट लग रहे हैं। इनकी खास बात ये रहती है कि ये बहुत ही हल्के होते हैं और इसका जो वायर आपको दे रखा होता है वो फ्लैट वायर दे रखा होता है जिससे कि इसमें उलझने वाला कोई भी चक्कर नहीं होता। इसका इस्तेमाल आप नॉर्मल अपने डेली यूज में कर सकते हैं क्योंकि इसका वायर अपने आप में वाकई काफी फ्लैट और फ्लेक्सिबल होता है जिससे कि आपकी पॉकेट में भी इजीली आ जाएगा। नेक्स्ट अगर हम इसके लुक की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो इसके कंट्रोलर्स दे रखे होते हैं वहां पर आपको ये वॉल्यूम अप एंड डाउन की दे रखी होती है और साथ ही पावर बटन दे रखी होती है। यहाँ पर साइड में आपको लेफ्ट की बैजिंग देखने को मिल जाएगी और पीछे की तरफ आपको स्पीकर्स देखने को मिल जाएंगे। चार्जिंग के लिए यहाँ पर आपको चार्जिंग पोर्ट दे रखा होता है जो कि टाइप सी बेस्ड रहता है जिसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके दूसरे हिस्से में आपको सोनी की बैजिंग देखने को मिल जाती है और अगर आप पीछे की तरफ देखेंगे तो आपको कुछ टेक स्पेसिफिकेशन दे रखी होती है यानी कि आप एक बार ओवरव्यू कर, कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर आपको राइट यानी कि आर की बैजिंग भी दे रखी होती है। earphones अपने आप में देखने में काफी कॉम्पैक्ट से लग रहे हैं और साथ ही लाइट वेट भी लग रहे हैं। हालांकि जो इनका लुक रहता है वो आपको कोई बहुत हैवी देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं यही चीज एक अच्छी बात भी होती है क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे ओवरऑल सोनी की बैजिंग को तो अपने आप में काफी छोटी सी लग रही है और बहुत ही प्यारे से और क्यूट से earphones आप इन्हें कह सकते हैं। ओवरऑल इनकी साउंड quality के बारे में तो आगे जाकर बात करेंगे, लेकिन लुक के बारे में मैंने आपको बता दिया। बहुत ही प्यारे और टॉगल फ्री रहते हैं जिससे कि आप इसे अपनी पॉकेट में भी इजीली रखकर कैरी कर सकेंगे। अब दोस्तों बात आती है आपके मोबाइल फोन से इन earphones को पेयर कराने की। बहुत ही सिंपल से जैसे आप ब्लूटूथ को पेयर कराते हैं ठीक उसी तरीके से आप अपने इन earphones को भी पेयर करा सकते हैं अपने फोन से। इसके साथ आपको सोनी का हेडफोन कनेक्ट ऐप मिल जाता है जिसे कि आप प्ले स्टोर और ऐप स्टोर एप्पल के दोनों से ही डाउनलोड कर सकते हैं और कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है इसके ऐप में।
इसका जो ऐप रहता है काफ़ी कस्टमाइजेबल रहता है, जहां पर आप देख सकते हैं कि आपको बैटरी परसेंटेज वगैरह देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर किसी भी ऐप में आपका जो भी सॉन्ग प्ले हो रहा है उसका आपको डिस्क्रिप्शन इसके स्टेटस में देखने को मिल जाएगा कि ये किस साउंड को प्ले कर रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको इक्वलाइजर मोड वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जहां पर आप इसे कस्टमाइज कर सकते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से। यहाँ पर आपको काफी सारे प्री डिफाइंड मोड्स भी देखने को मिल जाएंगे और साथ ही कुछ कस्टम मोड्स भी रहते हैं जिन्हें कि आप अपने हिसाब से चेकआउट कर सकते हैं। तो इन कस्टम मोड्स को आप अपने हिसाब से सेटअप कर पाएंगे। अगर आप चाहें तो इस इक्वलाइजर को ऑफ भी कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर आप हाई bass के शौकीन हैं तो उसके भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे इसके ऐप के अंदर। अगर आप इसके निचले हिस्से पे जाते हैं तो आपको जो है यहाँ पर 360 रियलिटी साउंड ऑडियो सेटअप का भी ऑप्शन दे रखा होता है, जिससे कि आप अपने ईयर्स को स्कैन कर सकते हैं और जिस हिसाब से ये आपके कानों में साउंड को डिलीवर करता है। ये एक नेक्स्ट लेवल की टेक्नोलॉजी है। और अगर आप देखेंगे आपको देखने को मिल जाता है डी एस ई मोड, जिसे कि आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और देखने को मिल जाता है जो कि earphone की कैटेगरी को डिफाइन करेगा आपका। यहाँ पर अगर आप बेहतरीन साउंड quality चाहते हैं तो कहीं ना कहीं जो इसका बैटरी बैकअप है वो थोड़ा सा कम होगा, लेकिन आप प्रायोरिटी ऑन स्टेबल कनेक्शन चाहते हैं कि हमारा कनेक्शन स्टेबल रहे, हम काफी लंबे समय तक इसे इस्तेमाल कर पाएं और लगातार हम इसे यूज कर पाएं, तो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं इन दोनों ऑप्शंस को भी। नेक्स्ट यहाँ पर अगर हम सिस्टम में जाते हैं तो आपको यहाँ पर आपको कुछ गाइडेंस वगैरह के लिए भी ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। आप यहाँ से जाकर लैंग्वेज वगैरह को भी सिलेक्ट कर सकते हैं इसके ऐप में। तो काफी सारी लैंग्वेज ऐप का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और एक चीज यहाँ पर आपको और देखने को मिल जाती है जिससे कि आप एक्टिविटी सेक्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। आप जितनी भी देर music एंजॉय कर रहे हैं इस ऐप के, इस earphones के थ्रू अपने इस ऐप में, उसकी सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है और उस हिसाब से आपको बैजेस भी देखने को मिलते हैं, जो कि कहीं ना कहीं music लवर्स के लिए एक बहुत मजे की बात रहेगी। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती हैं जिन्हें कि आप इसके ऐप में चेकआउट कर सकते हैं। ओवरऑल अब बात करते हैं इसकी साउंड quality की कि भाई कैसी रहती है। तो ओवरऑल मुझे इसकी साउंड quality अपने आप में काफी जबरदस्त रही है। हालांकि इसमें आपको नाइन एम एम के डायनेमिक ड्राइवर दे रखे होते हैं, जिसकी वजह से bass हो सकता है आपको थोड़ा सा कम महसूस हो, लेकिन इसके बावजूद भी आपको ओवरऑल जो साउंड, साउंड quality देखने को मिली है वो अपने आप में बहुत ही लाजवाब रहती है। एक चीज मेरे को बहुत अच्छी लगी है वो ये है कि जब आप इन्हें कुछ इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं और उसके अलावा उसके बाद अगर आप थोड़ा सा दौड़ वगैरह भी रहे तब भी ये गिरने वाले नहीं है, यानी कि इनका जो एक तरीके से कंफर्ट है बहुत ही नेक्स्ट लेवल है और साइज में छोटा होने की वजह से बहुत ही आरामदायक भी रहते हैं और आपको ऐसा लगता ही नहीं है कि आपने कुछ जो है यहाँ पर कानों में लगाया हुआ है। ओवरऑल इनका जो, इसका जो वायर रहता है वो भी अपने आप में टॉगल फ्री रहता है, जिससे कि आप इजीली कुछ इस तरीके से मोल्ड करके अपनी पॉकेट में रखकर कहीं भी ले जा सकते हैं। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती हैं इस neckband के अंदर, जिस जो कि मेरे को पर्सनली काफी इंटरेस्टिंग लगा है। बाकी सोनी की साउंड quality की तारीफ मैं नहीं करूंगा क्योंकि वो अपने आप में एक ब्रांड है और बहुत ही जबरदस्त साउंड quality वो आपको प्रोवाइड कराते हैं। इसका 360 ऑडियो वाला जो ऑप्शन है वो आपको देखने को मिल जाता है। इसका एक ऐप भी आपको देखने को मिलेगा अलग से, उसे भी आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको 360 सराउंडिंग साउंड मिल जाती है, जिससे कि आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी लाइव कॉन्सर्ट के बीच में हो और आपको ठीक वैसी ही फील आने वाली है। तो ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं इन neckband में, प्यारे से earphones में, जिनके लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता है। कमेंट करके बताइएगा कि ये earphones आपको कैसे लगे हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तब तक के लिए दोस्तों हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।